Hello everyone, welcome back to Ssc mathon लाखों में एक टेस्ट सीरीज के मैथ टेस्ट नंबर 52 है ये Rrc group d के लिए RRB group D 01-10-2018 Shift -3 के पेपर है ये। चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। आज सेट शायद थोड़ा सा देर से आ सकता है और हम सोच रहे हैं क्योंकि प्रीमियर में कोई अटेंड नहीं कर रहा है उतना अच्छे तरीके से, एक ही जन या फिर दो जन ही अटेंड कर रहे हैं, कभी-कभी तीन जन अटेंड कर रहे हो, तो इसीलिए मैं प्रीमियर नहीं करूँगा, नॉर्मल अपलोड कर लूँगा। आपको जिसको देखना है आके जितना स्पीड में चाहो आप देख सकते हो, ठीक है सर। और जो नॉर्मल क्लास रहेगा, जैसे लक्ष्य बैच वाला जो क्लास रहेगा उसको प्रीमियर कर देंगे। उससे क्या होगा, मैं वहाँ पे लाइव इंटरेक्शन आपसे कर पाऊँगा, ठीक है। वो 20 से 30 मिनट का क्लास होगा हर एक, जो 11 बजे आएगा। आज आ नहीं पाया क्योंकि कंप्यूटर में मेरा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया था, उसको पूरा पूरा तरीके से आपने ठीक किए और आके फिर आके बैठा हूँ। इसीलिए आज अभी टाइम हो रहा है 8:22, अभी जाके रिकॉर्ड हो रहा है, उसके बाद अपलोड होगा, उसके बाद आपके प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद एडिटिंग होगा, उसके बाद प्रोसेसिंग होगा, फिर जाके पहुँचेगा, ठीक है। एडिटिंग कुछ नहीं है, यहाँ पे रेशियो, क्रॉप रेशियो कुछ गलत हो जाता है, कभी कोई गाड़ी चल जाता है, साउंड आके नॉइज़ हो जाता है, तो इसीलिए उसको पॉज करके फिर उसको काट देना पड़ता है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट पहला वाला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। What is the third proportional to 9 and 12। ये थर्ड प्रोपोर्शनल क्या होता है सर? थर्ड प्रोपोर्शनल होता है अगर A B and C are in the third proportional तो, तो क्या बोला जाता है, are in the proportion then C is the third proportional. तो यहाँ से क्या हो जाता है सर, ए अपॉन बी बराबर बी अपॉन सी होता है। तो यहाँ से हम लोगों को निकालना पड़ेगा, तो nine upon twelve equals to twelve upon x, तो x equals to third proportional, तो एक्स इक्वल्स टू तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तो तीन तीन चौके बारह, तो चार चार सोलह, x equals to sixteen is the correct answer. Option number B is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Kalyan is twice as old as his sister and 5 times younger than his father. After 2 years, their combined age will be 58. How old is Kalyan's sister now? Kalyan कितना है sir? Sir twice as old as his sister, तो कल्याण is 2 sister लिख लेते हैं, ठीक है। 5 times and 5 times younger than his father, तो कल्याण क्या हो गया sir, 5 times younger than his father. अच्छा ठीक है, उनके पिताजी से 5 टाइम्स यंगर है, तो, तो इसका क्या मतलब हो सकता है सर? कल्याण के फादर हो जाएंगे कल्याण के 5 गुना, ठीक है। After 2 years their combined age will be 58। How old Kalyan sister is now. तो 2 साल के बाद तो कल्याण प्लस ये फादर वाला छोड़ देता है, तो कल्याण प्लस 2 साल के बाद क्या हो जाएगा 2, और इधर कितना हो जाएगा सर, कंबाइंड एज और सिस्टर प्लस 2, तो ये कितना हो गया सर 58 हो गया। इन दोनों को टोटल का जोड़, तो कल्याण प्लस ए सिस्टर बराबर 54, तो यहाँ से कितना आ रहा है कल्याण बराबर टू एस है, तो three S equals to three S equals to fifty four, तो एस इक्वल्स टू तीन एकम तीन, तीन आठ चौबीस, तो 18 साल, ठीक है। तो कल्याण सिस्टर After two years theirs combined age will be 58। अच्छा ठीक है सर, यहाँ पे थोड़ा सा गलत हुआ, ये फादर वाला भी कॉन्सेप्ट लगेगा। कैसे कॉन्सेप्ट लगेगा, देखो दिया हुआ है five times younger than his father, मतलब फादर क्या है sir, his five times younger, five times Kalyan, तो तीनों का साम दिया हुआ है, Kalyan plus sister plus father बराबर कितना, आफ्टर टू इयर्स, मतलब तीनों का दो साल हो जाएगा, प्लस छः बराबर कितना है सर, इक्वल्स टू फिफ्टी एट दिया हुआ है। तो यहाँ से फिफ्टी एट को यहाँ से निकालते तो कितना होता है सर, फिफ्टी टू हो जाता है, छः को फिफ्टी एट से निकाल देते हैं। तो कल्याण का एज कितना है सर, सर कल्याण का एज बराबर टू एस है, सिस्टर का एज कितना हो गया, एस हो गया, फादर बराबर फाइव कल्याण मतलब टेन एस हो जा रहा है, इक्वल्स टू फिफ्टी टू, तो दस दो बारह एकम तेरह, तो तेरह एस बराबर फिफ्टी टू, एस बराबर एस बराबर तेरह चौके सर फिफ्टी टू था, तेरह चौके बावन, ठीक है। Option number B is the correct answer, four साल। यहाँ पे थोड़ा सा लैंग्वेज में मुझे दिक्कत आया था, क्या दिक्कत आया था आपके लिए, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है and five times younger than his father, तो ये ये वाला दिक्कत आ गया था, ठीक है। तो फादर का एज कितना हो गया sir, five times of Kalyan. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Diksha obtained fifty eight percent marks in a, in in an exam one A where the maximum marks was four fifty, she obtained dot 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 marks. तो 450 के हमें 58% निकालना है, 450 इंटू फिफ्टी एट अपन हंड्रेड, तो यहाँ से कितना हो जाएगा सर, सर 450 के 50 50 हट गया, तो इधर हो रहा है पाँच नौ पैंतालीस, पाँच दूना दस, तो दो से दो दूना चार, दो नौ अठारह, तो नौ नौ इक्यासी, एक कैरी फॉरवर्ड आठ, नौ दूना अठारह और आठ कितना होता है, आठ आठ सोलह, मतलब छब्बीस, two sixty one is the correct answer, option number C, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The data shows the information on the number of the children vaccinated in the year 2016 in different cities. तो यहाँ पे दिया हुआ है if the total number of children vaccinated in 2016 one lakh twenty thousand, then how many kids from the city B were vaccinated. तो बी से कितना सर, ये परसेंट दिया हुआ है, बी वाला कौन सा है, थर्टी परसेंट वाला, ठीक है। तो एक लाख बीस हज़ार के एक लाख बीस हज़ार के थर्टी परसेंट हम लोग निकालते हैं, अब इंटू थर्टी अपन हंड्रेड, तो ये जीरो जीरो कट गया, तो जीरो जीरो कट गया, तो बारह तीन बारह तीन छत्तीस, तो छत्तीस हज़ार इज द करेक्ट आंसर. कौन सा वाला ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Sindhu can cover a distance 20 raised to the power 2 upon 3 kilometer in 7 raised to the power 3 upon 4 hours on foot. How many kilometer per hour does she walk? मतलब सर बीस अपॉन मतलब कितना होता है, बीस या साठ दो बासठ, बासठ अपन थ्री किलोमीटर जाता है कितना घंटे में, सात चौका अट्ठाईस, उनतीस तीस इकतीस अपन चार घंटे में, ठीक है। ये किलोमीटर पर आवर आ गया आपका, खाली ये इकतीस दूना बासठ तो चार दूना आठ अपन थ्री मतलब तीन दूना छः raise to the power two upon three kilometre प्रति घंटा, किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है किलोमीटर पर आवर, यहाँ पे यूनिट में गलत दिया हुआ था, option number C is the correct answer. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
If the simple interest on a certain sum for 1.5 years 8% per annum is rupees 360, find the compound interest on the same sum for the same rate of interest but double the time. मतलब क्या बोला गया सर, एक ही नॉर्मली सोचते हैं, ठीक है। नॉर्मली कैसे सोचेंगे, ये बहुत ही आसान सा सवाल है। कैसे देखो सर, आठ परसेंट का औसत से, आठ परसेंट का औसत से वन पॉइंट फाइव ईयर का इंटरेस्ट कितना होता है सर, पंद्रह आठ कितना होता है, पंद्रह आठ सर आपका हो रहा है बारह, एक सौ बीस, ठीक है, आठ पाँच चालीस और इधर हो रहा है आठ एकम आठ, तो बारह परसेंट इंटरेस्ट होता है एक साल में। पंद्रह परसेंट डेढ़ साल का आठ परसेंट के हिसाब से डेढ़ साल में इंटरेस्ट जो होता है, बारह परसेंट के हिसाब से एक साल का इंटरेस्ट भी सेम होता है। तो किसी का बारह प्रतिशत बराबर दिया हुआ है तीन सौ साठ, तो एक सौ प्रतिशत का वैल्यू कितना हो जाएगा, अपन बारह इंटू सौ, ठीक है, तो बारह तिया छत्तीस, तो तीस, तो तीन हज़ार अमाउंट आ गया। ये प्रिंसिपल है, ठीक है, तीन हज़ार रुपये प्रिंसिपल है। अब देखो सर, कंपाउंड इंटरेस्ट कितने साल के लिए, डबल the time, मतलब तीन साल के लिए निकालना है, कितना प्रतिशत, आठ परसेंट के हिसाब से, तो इसका आठ परसेंट कितना होता है, आठ तीन चौबीस, तो दो सौ चालीस इंटू तीन, तो चौबीस तिया कितना होता है सर, इसको पूछ लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, चौबीस तिया बहत्तर, सात सौ बीस आ गया, ठीक है। तो इसका फिर से आठ परसेंट कितना होता है सर, आठ दूना सोलह, आठ चौका बत्तीस, तो सोलह और बत्तीस कितना होता है, छः तीन नौ, तो वन नाइन्टी सिक्स, ठीक है, वन नाइन्टी सिक्स, तो नाइनटीन पॉइंट सिक्स परसेंट आएगा। हाँ सर, नाइनटीन पॉइंट सिक्स परसेंट आएगा। तो कैसे आया, two forty into eight upon hundred, तो इसका आठ परसेंट निकाल रहे तो आठ चौके बत्तीस, दो कैरी फॉरवर्ड तीन, आठ दूना सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, तो नाइनटीन पॉइंट टू आया, सॉरी आठ चौके बत्तीस, नाइनटीन पॉइंट टू आया, ठीक है। तो यहाँ से इंटू तीन आएगा, फिर कितना होता है उन्नीस तीन सत्तावन, फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स, तो फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स ये आ गया। तो फिर से इसका, इसका आठ परसेंट आएगा, आठ दूना सोलह कैरी फॉरवर्ड वन, आठ नौ बहत्तर एकम तिहत्तर, थ्री कैरी फॉरवर्ड सात, आठ एकम आठ और आठ सात पंद्रह, ठीक है, one point five three six into one होगा, तो वन पॉइंट फाइव थ्री सिक्स, तो इसको लिख लेते हैं वन पॉइंट फाइव थ्री सिक्स, तो इनको जोड़ते हैं तो लास्ट में कितना आएगा सर, लास्ट में आएगा छः तीन आएगा पाँच छः ग्यारह, एक आ गया सात एकम आठ एकम नौ, पाँच दो सात, तो seven seventy nine point one three is the correct answer, option number D, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका इंटरेस्ट। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Rathin and Bratin together can complete a piece of work in 12 days. They started the work together, but Rathin had to leave 5 days before the work get over. As a result, it took total 15 days to complete the work. How many days would it have taken Bratin to complete the work by himself? ठीक है, हम लोगों को क्या दिया हुआ है, रथीन प्लस ब्रतीन कितना दिन में करता है, बारह दिन में करता है, और इधर कितना है सर, सर पाँच दिन और इधर पंद्रह दिन है, ठीक है, पाँच दिन है पंद्रह दिन है, तो हम लोगों को समझना चाहिए कि एलसीएम कितना होगा सर, बारह और पंद्रह का ले लेते हैं सर, बारह मतलब तीन चौके बारह, पंद्रह तो साठ ले लेते हैं total unit of work, total unit of work हम लोग ले लेते हैं साठ यूनिट, ठीक है। अब देखो बारह दिन में करता है साठ यूनिट, मतलब एक दिन में पाँच यूनिट, इन दोनों का एफिशिएंसी आ गया पाँच, ठीक है। Rathin had to leave five days before the work, Rathin had to leave five days before the work to get over. हम लोग पकड़ लेते हैं रथीन को, रथीन का एफिशिएंसी एक्स, तो रथीन का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा सर, पाँच माइनस एक्स। समझ में आया? देखो टोटल एफिशिएंसी फाइव है। रतिन पाँच दिन आगे पहले ही छोड़ के चल गए थे, तो इन दोनों ने मिलके क्या पाँच दिन अकेला काम किया? हाँ सर पाँच दिन मिलके। अच्छा देखो टोटल काम कितना दिन में ख़त्म हुआ सर, पंद्रह दिन में ख़त्म हुआ। ठीक है, पंद्रह दिन में ख़त्म हुआ मतलब क्या होगा सर, नॉर्मली सोचते हैं ना सर, फाइव माइनस एक्स इनका एफिशिएंसी है, तो क्या हो जाएगा सर, सर पंद्रह दिन में टोटल काम खत्म हुआ, तो ब्रतीन क्या पूरा दिन काम करेगा? हाँ सर पूरा दिन ही काम करेगा, तो पंद्रह इंटू पाँच माइनस एक्स। तो और रतीन कितना दिन का काम करेगा, पाँच दिन पहले ही छोड़ के चल गए मतलब दस दिन का काम करेगा, तो ten x plus fifteen into five minus x बराबर कितना हो गया सर, साठ यूनिट का ही तो काम था। तो यहाँ से कितना आ जा रहा है sir, minus five x equals to पंद्रह पाँच पचहत्तर होता है, पाँच पाँच पच्चीस, इधर हो रहा है पंद्रह आ जाएगा साठ से, तो एक्स बराबर कितना हो गया सर, तीन हो गया। तो एक्स मतलब रतीन का एफिशिएंसी तीन है, तो रतीन का एफिशिएंसी दो होगा, तो साठ यूनिट ऑफ वर्क करेगा दो एफिशिएंसी के हिसाब से कितना दिन में, तीस दिन में। यहाँ पे रतीन कितना दिन में करेगा सर, तीस दिन में। Option number C is the correct answer. तो यही तो दिया हुआ था, पूछा गया था। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Find the square root of the perfect square made by multiplying four zero five zero with a least positive integer. मतलब क्या दिया हुआ है सर, फोर जीरो फाइव जीरो ये किसके आसपास का है देख लो ना सर, एट्टी फाइव का क्या हो जाएगा सर, सर एट्टी फाइव का हो रहा है आपका आठ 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 नौ बहत्तर और इधर है पाँच पाँच पच्चीस। ठीक है, find square root of the perfect square made by multiplying four zero five zero with least positive integer. अच्छा ठीक है, फोर जीरो फाइव जीरो का फैक्टर निकालते हैं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा सर, सर टू से आएगा, अच्छा पाँच से करते हैं, पाँच आठ चालीस, पाँच एकम पाँच जीरो, तो इधर आ रहा है पाँच से करेंगे तो पाँच एकम पाँच, पाँच छः तीस, पाँच दूना दस, दो से दो आठ सोलह एकम, तीन से तीन तिया नौ, अच्छा सत्ताईस तीन इक्यासी, तो तीन नौ सत्ताईस तीन तीन। देखो सर यहाँ से दो से गुना कर देते तो फोर जीरो फाइव जीरो का दो से गुना करेंगे तो कितना आएगा सौ, और इधर चार दूना आठ, तो इक्यासी सौ, तो नाइन्टी का स्क्वायर हो जाता है। Option number B is the correct answer. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A person borrowed three two double triple zero at a yearly nine percent simple interest and deposited the same amount in a bank at a yearly compound interest of ten percent. ठीक है, what is the gain rupees at the end of the three years. अच्छा ठीक है सर, सर नौ परसेंट के simple interest same amount in the bank, अच्छा तीन साल के नौ परसेंट के हिसाब से तीन साल का कितना हो जाता है सर, सत्ताईस परसेंट होता है, और दस परसेंट के हिसाब से तीन परसेंट का तीन साल में कंपाउंड इंटरेस्ट क्या हो जाता है सर, ये पहले Simple interest था, दूसरे वाला देखो कंपाउंड इंटरेस्ट दिया हुआ है, ठीक है, तीन साल में कितना होता है सर थर्टी थ्री पॉइंट वन, देखो दस परसेंट के हिसाब से दो साल में कितना होता है ten plus ten plus ten into ten upon hundred मतलब वन, तो इक्कीस होता है। फिर इक्कीस, इक्कीस प्लस दस plus twenty one into ten upon hundred ये फॉर्मेट होता है। तो यहाँ से क्या होता है थर्टी वन प्लस इधर होता है टू पॉइंट वन, तो थर्टी थ्री पॉइंट वन। तो इन दोनों का गैप कितना है सर, इन दोनों का गैप कितना है सत्ताईस और चार इकतीस, फोर पॉइंट वन परसेंट। तो बत्तीस हज़ार के थ्री टू ट्रिपल जीरो के हम लोग क्या करेंगे, आ, बत, यहाँ पे क्या दिया है, what is the gain rupees at the end in a bank and yearly compound interest on the deposited in the same amount. अच्छा ठीक है, देख लेते हैं बत्तीस हज़ार के इसका फोर पॉइंट वन परसेंट निकालते हैं तो जीरो जीरो हट गया, तो जीरो जीरो हट गया, तो जीरो के लिए पॉइंट हट गया, तो बत्तीस से फोर्टी वन गुना करते हैं तो थर्टी टू, इधर हो रहा है चार दूना आठ, चार तीन बारह, ठीक है, तो बारह और तेरह इधर हो रहा है, आठ तीन ग्यारह, तो one three one two is the correct answer. ठीक है, कुछ गलत किए नहीं सर, एकदम सही है, फिर भी क्यों आंसर क्यों नहीं आ रहा है यहाँ पे, एक बार चेक कर लेते हैं क्या दिया हुआ है। ए पर्सन बोरोड बत्तीस हज़ार at the at a yearly nine percent simple interest and deposited the same amount in the bank at a yearly compound interest of ten percent, what is the gain in rupees at the end of three year. तीन साल के बाद इनको कितना देना है सर, सत्ताईस परसेंट। इधर कितना, अच्छा सात तीन तीन छः, यहाँ पे गलत हो गया, सात छः तेरह होगा, सिक्स पॉइंट वन परसेंट निकालना था, सिक्स पॉइंट वन परसेंट होना था, ठीक है सर, सर गलत हो गया यहाँ पे सिक्स पॉइंट वन परसेंट, तो thirty two into six point one, thirty two one ज़ा थर्टी टू, थ्री आ गया, और थर्टी टू सिक्स हज़ार कितना होता है, छः तीन अठारह, छः दूना बारह, मतलब वन नाइन्टी टू, ठीक है, तो वन नाइन्टी टू और थर्टी टू वन ज़ा थ्री था कॉमन, तो one nine one nine five two, one nine five two उन्हें उनको प्रॉफिट हुआ। Option number D is the correct answer. ठीक है, ये गलत कर दिए थे मैंने यहाँ पे, सत्ताईस को इकतीस से माइनस करने में मेरे से गलती हो गया, सॉरी सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। आप ये गलती एग्जाम में मत करना, कोशिश करना कि थोड़ा सा कैलकुलेशन बैठे बैठे ही कर लेना, ठीक है। यहाँ पे अगर, क्योंकि अभी थोड़ा सा इधर उधर चल रहा है इसीलिए गलत हो रहा है, ऐसे गलती मत करना कभी भी, ठीक है। Person A B C can complete a task together in eighty one days, eighty one days में ए बी सी कंप्लीट करता है टास्क एट्टी वन डेज में। A and B can complete the same task together in ninety seven point two days, ठीक है, नाइन्टी सेवन पॉइंट टू डेज आ गया। Where B and C complete in one sixty two days, in how many days B alone complete the task. अच्छा सर, यहाँ पे डेटा थोड़ा सा ऐसे ऐसे दिया हुआ है कि आपको ऐसा लिखना ही पड़ेगा। A plus B plus C कितना दिन में करता है सर, एट्टी वन डेज में। ए प्लस बी कितना दिन में करता है सर, नाइन सेवेंटी टू डेज में। आ, ये नौ से ही डिविजिबल है, नाइन सेवेंटी पॉइंट टू। अच्छा, बी और सी कितना दिन में करता है, बी प्लस सी करता है वन सिक्सटी टू डेज में। हमें निकालना है बी कितना दिन में करता है, ठीक है। हम लोग थोड़ा सा एफिशिएंसी का फंडा ले लेते हैं। इन तीनों का एलसीएम कितना हो जाएगा सर, नौ नौ इक्यासी होता है, और नौ से इसको करेंगे तो नौ एक कम नौ, जीरो, नौ आठ बहत्तर, तो दस दशमलव आठ इंटू नौ। इसको नौ से डिवाइड करते हैं तो नौ एक कम नौ, दस एक आ रहा है, नौ दूना अठारह, तो वन पॉइंट टू इंटू नौ, ठीक है।
एक सौ बासठ से नौ दो नौ एकम नौ, नौ सात पंद्रह, नौ आठ बहत्तर, तो अठारह इंटू नौ, अच्छा अठारह को कितना लिख सकते हैं, नाइन इंटू टू लिख सकते हैं, तो दो नौ कॉमन आ रहा है और इधर एक, एक टू है, इधर वन पॉइंट टू है, तो ट्वेंटी और बारह का एलसीएम कितना होता है, दो छक्के बारह, दो दस बीस, ठीक है, अच्छा सर चार तीन बारह, चार पाँच बीस लिख सकते हैं, ठीक है। तो इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा सर, चार पाँच और तीन, चार पाँच और तीन, नौ के साथ चार पाँच बीस तिया साठ, तो एट्टी वन इंटू सिक्सटी ये हो जाएगा आपका एलसीएम। तो एट्टी वन इंटू सिक्स लिख लेते हैं, तो छः कम छः, छः आठ आठ छः के अड़तालीस, four eighty six unit total unit of work, four eighty six unit total unit of work, ठीक है। अब देखो एक चीज़, 81 यूनिट काम 81 डेज में काम कर लेता है, 486 टोटल यूनिट ऑफ वर्क। तो एक दिन में करता है कितना सर, छः आठ अड़तालीस, तो छः यूनिट, और यहाँ से एक सौ बासठ दिन में करता है 486 यूनिट, एक दिन में कितना करता है सर, एक दिन में कर लेता है 16, इधर तीन, तीन यूनिट। अच्छा 97.2 से कितना होता है सर, 97.2 से डिवाइड करो 486 को, इंटू जीरो हो जाएगा 10, तो इधर कितना हो रहा है छः दूना बारह, चार दूना आठ, तो दो, दो पाँच दस, तो पाँच यूनिट करता है। B plus A plus B कितना यूनिट करता है, पाँच यूनिट। इन दोनों को जोड़ेंगे तो पाँच प्लस तीन आठ यूनिट होता है। आठ यूनिट से A plus B plus C को हटाएंगे तो कितना आता है सर, छः यूनिट हटा देंगे तो बी आ जाएगा दो यूनिट। बी दो यूनिट काम करता है एक दिन में, 486 यूनिट करेगा कितना दिन में, दो दूना चार, दो तिया दो चक्के आठ, दो तिया छः, तो 243 days, option number A is the correct answer. यहाँ पे डेटा ही ऐसे दिया हुआ था कि आपको टाइम लग जाएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In a vulgar fraction 0.41 bar is given by, sir point के बाद जितना नंबर होता है उसको क्या होता है सर, उसको पहले लिख लेते हैं, उसके नीचे कितने पॉइंट, पॉइंट के बाद कितने के ऊपर बार होता है उतना ना हो जाता है। तो सर यहाँ पे क्या गिवन है, nine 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 N times, तो इनका वैल्यू क्या हो जाएगा sir, two is the correct answer, option number C, ठीक है, दो नौ होगा। ओके चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Bratin is now 18 years old whereas his cousin is 7 years old. उनके कजिन सात साल। After how many years will Bratin's age be five times that of his cousin? तो ब्रतिन्स एज प्लस एक साल हम लोग पकड़ लेते हैं equals to one point five times of his cousin plus x, ठीक है। तो ब्रतिन्स का कितना हुआ सर, ब्रतिन्स का अठारह प्लस एक्स बराबर वन पॉइंट फाइव मतलब तीन बटा दो इंटू सेवन प्लस एक्स। तो यहाँ पे कितना होता है सर, अठारह दूना छत्तीस plus two x equals to सात तीन इक्कीस प्लस इधर कितना हो रहा है सर थ्री एक्स, तो इक्कीस को निकालते तो कितना होता है सर पंद्रह, पंद्रह बराबर एक्स, तो पंद्रह साल के बाद x equals to fifteen, option number A is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। When a fraction when added to seven upon three, मतलब सत्रह बटा तीन के साथ कोई भी फ्रैक्शन जोड़ने से हमें क्या मिल गया, चार मिल गया। What is the said fraction, तो एक्स बराबर कितना सर चार माइनस सत्रह अपॉन तीन, तो चार तीन बारह माइनस सत्रह मतलब पाँच बटा तीन, माइनस में पाँच बटा तीन मतलब one raise to the power two by three minus में, option number B is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
Let alpha beta be the roots of ax square plus bx plus c equals to 0 and gamma delta, ये गामा होगा, gamma delta be the roots of px square plus qx plus c, uh, sorry r equals to 0 and d1 d2 are the respective discriminants of these equations. If alpha beta gamma delta, ये गामा होगा, gamma delta are in the AP, then d1 is to d2। ठीक है, हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है रूट्स कहाँ पे, इक्वेशन कौन सा है sir, a x square plus b x plus c equals to zero, ये वाला पहला इक्वेशन है जिसका रूट्स है अल्फा एंड बीटा। तो यहाँ से क्या मिल जाता है sir, alpha plus beta equals to minus b upon a and alpha beta equals to c upon a. ठीक है, तो डी वन मतलब डिस्क्रिमिनेंट वन इक्वल्स टू क्या होता है, b square minus four a c, b square minus four a c. तो यहाँ से क्या हो जाएगा सर, इसको ए स्क्वायर से गुना कर देता है, ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर से भाग भी हो जाएगा, तो b square upon a square minus four c upon a. ठीक है, तो यहाँ से क्या हो जाता है sir, a square into b square upon a square मतलब सर अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four into minus four into gamma upon delta. ठीक है, सॉरी अल्फा बीटा लिख लेते हैं, गलत लिख दिए थे, अल्फा बीटा। ठीक है, ये आ गया पहला वाला इक्वेशन। तो यहाँ से क्या आ जाएगा सर, ये alpha a square into a square into अंदर कितना होता है सर, अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, हाँ सर लिख सकते हैं। देखो ए प्लस बी का whole square minus four a b मतलब क्या होता है, ए माइनस बी का whole square. Similarly gamma and delta से हमें क्या मिल जाएगा sir, similarly gamma and delta से हमें मिल जाएगा पी स्क्वायर, यहाँ से मिल जाएगा डी टू क्या वैल्यू क्या मिल जाएगा, P square into gamma minus delta के होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये दोनों आ गया। अगर alpha beta gamma delta are in AP तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोगों को लिख सक हम लोग लिख सकते हैं अल्फा माइनस बीटा बराबर गामा माइनस डेल्टा, ये तो मालूम है। अगर ये चारों एपी में है तो बीटा से अल्फा से गैप और गामा से ये गैप दोनों सेम ही है। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा सर, यहाँ से मिल जाएगा हमें क्या दिया हुआ है, D one upon D two को निकालना, D one is to D two को निकालना है, तो क्या हो जाएगा sir, D one is to D two आ जाएगा a square into alpha minus beta का whole square upon b square in p square into gamma minus delta का होल स्क्वायर, गामा माइनस डेल्टा का होल स्क्वायर। तो यहाँ से ये दोनों का वैल्यू सेम है तो कट गया, तो alpha a square upon p square आ जाएगा। Option number A is the correct answer. ठीक है, आर इन प्रोग्रेशन होना चाहिए था, ये अरिथमेटिक प्रोग्रेशन लिखने से बजाय आर इन प्रोग्रेशन होना चाहिए था। ठीक है, क्योंकि इसके साथ कोई ना कोई मल्टीपल होना है, होना पड़ेगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In triangle ABC, AD perpendicular to BC, AD perpendicular to BC दिया हुआ है, AO is the bisector of angle BAC and ABC equals to 65 degree, ACB equals to 23 and half degree, then DAO is। अच्छा ठीक है, एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं, ABC triangle सर सही सही से एक ट्रायंगल ड्रॉ किया जाए, एक ट्रायंगल हो गया। ठीक है, और यहाँ से क्या आ जाएगा, ABC नाम दे देते हैं, जहाँ पे AD perpendicular to BC, ये परपेंडिकुलर दिया हुआ है। AO is the bisector of angle BAC, angle BAC के बाइसेक्टर दिया हुआ है, ये ए ओ दूसरे इंक से ले ले, हाँ सर दूसरे इंक से ले लीजिए। तो A O is the angle bisector, B A C, A O ले लेते हैं। एंगल ए बी सी, ये दोनों एंगल सेम है, ठीक है। और क्या दिया हुआ है, और दिया हुआ है एंगल ए बी सी के वैल्यू, एंगल ए बी सी के वैल्यू कितना है sir 65 degree, and A C B के वैल्यू कितना है सर, ए सी बी के value 23 half degree, then D A O के वैल्यू सर ये डी था, ए डी, ठीक है, A D perpendicular to B C, तो डी ए ओ के वैल्यू, ये वाला एंगल का वैल्यू निकालने के लिए बोला गया है। तो ये दोनों एंगल तो सेम है, ठीक है। अब देखो सर ये साढ़े तेईस है, ये पैंसठ है, तो, तो टोटल ये एंगल कितना हो जाएगा सर, सर साढ़े तेईस और पैंसठ को मिला के हम लोगों को जोड़ते हैं जोड़ते जोड़ते कितना होता है सर, छः दो आठ, छः दो आठ, पाँच तीन आठ, तो साढ़े अट्ठा एट्टी एट डिग्री। तो यहाँ से कितना आता है sir one eighty minus eighty eight, तो यहाँ से कितना हो जाएगा सर एट्टी एट पॉइंट फाइव कर लेते हैं, तो पॉइंट फाइव आ गया, तो नौ एकम दस, आठ एकम नौ, नौ अठारह, नाइन्टी वन पॉइंट फाइव ये टोटल आ गया ये वाला। तो ये छोटू वाला ये टोटल कितना आ जाएगा सर, ये टो ये आधा कितना आ जाएगा सर 91.5, 91.5 अपॉन टू, कौन सा वाला ओ ए सी, देखो ओ ए सी मिल गया हमें, ये 90 है, ये साढ़े तेईस है, तो ये वाला एंगल कितना है सर, ये वाला एंगल आप क्या आ गया वन एट नाइन्टी माइनस साढ़े तेईस, तेईस दशमलव पाँच, तो तेईस दशमलव पाँच को पॉइंट फाइव, तीन एकम चार, चार से छः, दो एकम तीन, तीन और छः, सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव कितना आ गया सर, ये वाला angle sixty six point five. Total ये वाला एंगल कितना आया था सर 91.5 अपॉन टू, मतलब कितना आया था सर, सर देख लेते हैं, ये वाला एंगल आया था आ, दो चार आठ, दो चार आठ, दो पाँच दस, दो सात चौदह दशमलव दो पाँच दस, तो forty five point seven five आया था सर। हमें, हमने क्या सही किया? नहीं सर, थोड़ा सा एंगल गलत हुआ, ये डी यहाँ पे इधर होना चाहिए था एंड ये एंगल बाइसेक्टर इधर होना चाहिए था क्वेश्चन के हिसाब से, तो इन दोनों को माइनस कर लेते हैं, आंसर आ जाएगा। तो sixty six point five minus forty five point seven five, तो पॉइंट फाइव आ गया, सात एकम आठ, आठ से कितना होता है सात, आठ सात पंद्रह, पाँच एकम छः आ गया जीरो, तो ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव, मतलब twenty raise to the power one upon four is the correct answer, ठीक है। अच्छा sorry, twenty point seven five मतलब twenty raise to the power three by four, three by four का वैल्यू होता है पॉइंट सेवन फाइव। सर आप क्या कहना चाह रहे हो कि इमेज कैसा होना चाहिए था? सर इमेज को ऐसा होना चाहिए था, देख लो समझ लो मेरी बात को, ठीक है। इमेज होना चाहिए था परपेंडिकुलर होना चाहिए था इधर एंड एंगल बाइसेक्टर होना चाहिए था इधर, ठीक है, परपेंडिकुलर होना चाहिए था इधर, तो ये थोड़ा सा इमेज गलत है। हाँ सर ये गलत है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, समझे ना मेरी बात को, चलिए देख लेते हैं। In a class, there are 18 boys and some girls. In the test of the mean score obtained by the boys was 12 while the obtained by the girls was 14.
If the overall average was thirteen is to thirteen point one, what was the total number of the student. अब देखो सर 12 मिला बॉयज़ को, 14 मिला गर्ल्स को, ठीक है, ये गर्ल्स को कितना मिला 14 मिला, और रेशियो में कितना आ गया 13.1, तो यहाँ से कितना आ गया सर 1.1 आ गया, और यहाँ से कितना आ गया सर 0.9 आ गया, तो यहाँ से आ रहा है 9 और यहाँ से आ रहा है 11, तो नौ, nine is to eleven ratio है। 9 के वैल्यू दिया हुआ है 18 बॉयज़ है, तो 11 के वैल्यू कितना हो जाएगा सर 22 हो जाएगा, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितना है sir 40। Option number D is the correct answer. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A person walks 2/5 of the total distance and cover 1/3 of the remaining distance by bus. What is the fraction that the remaining distance to to be covered? हम सो, सोचते 15 टोटल डिस्टेंस था, देखो 5 है 1/3 है इसीलिए ले लिए, तो 15 टोटल डिस्टेंस था तो उसका 2/5 कवर हो गया, मतलब कि कितना बचा हुआ है सर 3/5 बचा हुआ है, तो 5 तिया 15 तो 3 तिया 9, 9 खत्म हो गया। और रिमेनिंग डिस्टेंस की 1/3 कितना कवर किया बस से, तो 3 तिया 9, बचा कितना है सर 2/3 बचा हुआ है, तो 2 इंटू थ्री मतलब सर 6 बचा हुआ है। तो रिमेनिंग डिस्टेंस कितना फ्रैक्शन हो जाएगा 6 है टोटल में 15 में, 3 2 6, 3 5 15, तो 2/5 कवर करना है। Option number B is the correct answer. ठीक है, ऐसे आप कर लोगे तो जल्दी हो जाएगा आपके लिए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Ten sec square x minus nine tan square x equals to thirteen, then the find the value of sec square theta equals to one plus tan square theta. तो tan ten tan square theta plus one मतलब ten minus nine tan square theta कितना दिया हुआ है बराबर 13 दिया हुआ है, तो यहाँ से कितना आ गया सर टेन स्क्वायर थीटा बराबर 3 आ रहा है, तो theta equals to sixty degree आ जाएगा। ठीक है, option number C is the correct answer. कैसे आता है, tan theta equals to root three plus minus root three होता है, लेकिन यहाँ पे देखो स्ट्रिक्टली एंगल दिया हुआ है 0 से 90 डिग्री के बीच में, इसीलिए थीटा के वैल्यू 60 डिग्री ले लिए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Which of the fraction given below is not equals to पाँच बटा नौ, पाँच बटा नौ के साथ नहीं है सर, ये काटते हैं सर 9 से कटेंगे तो नौ दूना अठारह, नौ दूना अठारह, तो इधर से कितना हो रहा है सर 9 से नौ एकम नौ, अच्छा मतलब ग्यारह से कटेंगे तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह आठ एटी एट, तो ग्यारह से कितना होता है सर 11 से नहीं कट रहा, तो option number 1 is the correct answer. ये गलत हो जा रहा है, ये ऑप्शन ही नहीं है, मिल, मिलेगा ही नहीं पाँच बटा से, क्यों? क्योंकि सर देखो 5 से काटेंगे तो 21 आना चाहिए, तो नीचे वाला 21 से तो नहीं कट रहा है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। 20 men can finish a certain work in 10 days, 10 दिन में काम खत्म करना है, whereas it takes 12 days, uh, 12 women to finish it in 10 days. ठीक है, 12 जने वुमेन 10 दिन में खत्म करता है। If 15 men and 6 women undertake to complete the work, how many days will it take to complete it? अब देखो सर एक चीज़ नॉर्मली समझते हैं सर, 20 मेन फिनिश करता है 10 दिन में, मतलब 20 इंटू दस एक जन मेन खत्म करता है, तो 200 दिन में एक मेन खत्म करता है। वहीं पे वेमेन कितना दिन में करता है, 12 प्लस दस मतलब कि 12 इंटू दस मतलब 120 दिन में एक वेमेन खत्म करता है। यहाँ पे 15 मेन कितना दिन में खत्म करेगा सर, दो सौ, दो सौ अपॉन पंद्रह, तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूना पाँच चौके बीस, तो चालीस बटा तीन दिन में खत्म करेगा, चालीस बटा तीन, पंद्रह मेन हो गया। अब सर छः वेमेन कितना दिन में खत्म करेगा सर, एक सौ बीस अपॉन छः, तो छः दूना बारह तो बीस, तो बीस दिन में खत्म करेगा वेमेन। अब दोनों ने मिलके एक काम करता है चालीस बटा तीन दिन में, दूसरा काम करता है बीस दिन में, एक साथ काम करेगा तो कितना दिन में खत्म होगा, चालीस बटा तीन इंटू बीस अपॉन चालीस बटा तीन प्लस बीस, तो यहाँ से कितना हो रहा है सर, तीन तीन एलसीएम कट गया, तो चालीस इंटू बीस, चालीस इंटू बीस को ही रख लेते हैं, और नीचे कितना होता है तीन दूना छः, चौ चालीस कितना होता है सर सौ, तो जीरो जीरो कट गया, चार दूना आठ दिन में। Option number one is the correct answer. ये बहुत तरीके से होता है, पहले मेन का एफिशिएंसी निकालो, वेमेन का एफिशिएंसी निकालो, उससे भी हो सकता है। इसमें देखा कि डेटा कट जा रहा है, इसीलिए मैंने इस प्रोसेस में आपको दिखा दिया। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये एक ट्रेंडी क्वेश्चन है। If x equals to a sine theta cos theta plus y equals to b sine theta cos theta, then x square upon a square plus y square upon b square, ये कितना हो जाता है सर, देख लेते हैं। X square upon a square कितना हो जाएगा sir, sine theta minus plus cos theta का whole square, sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर, ठीक है, plus y square upon b square कितना हो जाएगा sir, sine theta minus cos theta का whole square, sir a plus b का whole square minus plus a minus b का होल स्क्वायर क्या होता है sir, two into a square plus b square, तो two into sine square theta plus cos square theta, तो यहाँ से क्या हो जाएगा sir, two, option number D is the correct answer. चलिए तुरंत दूसरे क्वेश्चन की तरफ हम लोग चल जाते हैं, क्या दिया हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पता नहीं ये वाला कौन सा सिंबल है, रुपीज हो जाएगा शायद। One one five six was divided between two peoples in the ratio of thirteen is to twenty one, then one who got the largest share receive कितना रुपीज सर, कितना होता है सर लार्जेस्ट शेयर वाला इक्कीस अपॉन कितना हो जाएगा सर, थर्टी फोर से डिवाइड हो रहा था तो वन वन फाइव सिक्स, तो थर्टी फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा सर, सत्रह दूना चौंतीस होता है, दो सत्रह चौंतीस कर लेते हैं थोड़ा सा, आ, तो यहाँ से कितना होगा सर, दो पाँच दस, दो सात चौदह, दो आठ सोलह, सही है, ठीक है, देख लेते हैं। तो सत्रह तीन इक्यावन फिफ्टी वन, तो छः आ रहा है, और सत्रह चार कितना होता है, सात चार अट्ठाईस, तो चार से चौंतीस, चौंतीस इंटू ट्वेंटी वन, सर चार लास्ट में आएगा, तो seven one two is seven one four is the correct answer, option number B. आप गुना कर लेना, अच्छा चौंतीस से बीस करेंगे तो कितना होता है sir, sixty eight six eighty, और चौंतीस जो जोड़ेंगे तो कितना होगा चार, आठ तीन ग्यारह, carry forward one, seven one four is the correct answer. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Divide one three eight zero among A B C such that A gets five times of C and three times of B. तो ए को कितना मिलता है, ए को जितना मिलता है, बी को कितना मिलता है, सी को कितना मिलता है। ए को अगर एक्स मिलता है तो बी का एक्स बटा थ्री, और सी को कितना मिलता है, सी को एक्स बटा फाइव मिलता है। तो इधर से कितना होता है सर, फिफ्टीन रेशियो और इनको मिल रहा है फाइव रेशियो थ्री, तो ये रेशियो हो जाएगा। तो कितना मिलेगा सर? सर पंद्रह और पाँच बीस, तो तीन तेईस, तो तेईस से गुना डिवाइड करते हैं one three eight zero total amount को, तो तीन छक्के अठारह, तो छः से हो रहा है, तो सिक्सटी, तो सिक्सटी इंटू पंद्रह, पंद्रह छक्के नब्बे, तो नौ सौ, नौ सौ रुपये ये का है। Option number C is the correct answer, और कोई ऑप्शन में ही नहीं है, हम लोग को देखना ही नहीं पड़ेगा। ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The following chart shows the pie chart information of the sales X Y Z company का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। टोटल रेवेन्यू कितना हुआ sir? Thirty eight lakh seventy two thousand rupees, which is the type of the made least revenue for the company. सबसे कम रेवेन्यू कौन सा वाला है? ये पाँच परसेंट वाला। कौन सा है? एक्टिविटी टॉयज। तो activity toys is the correct answer, option number B. सबसे कम वाला वही तो प्रोड्यूस करेगा ना। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Which of the following has the highest value. यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी दिया हुआ है, ten to the power eleven, ten to the power eleven and eleven to the power ten दिया हुआ है, और बारह टू the power nine दिया हुआ है, और five to the power five. Five to the power five तो पहले ही छोटा है, इसको छोड़ देते हैं, हमें इन तीनों के बीच में देखना पड़ेगा। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, टेन टू the power eleven और इलेवन टू the power ten को टेन टू the power ten से डिवाइड करते हैं, तो क्या हो जाएगा sir? Sir ten to the power ten से डिवाइड करेंगे तो ये टेन आ जाएगा, और इसको टेन टू the power ten से मतलब वन पॉइंट वन आ जा रहा है, one point one to the power ten आ रहा है। ठीक है, वन पॉइंट वन, तो टेन क्लियरली दिख रहा है, ये वन पॉइंट वन से बड़ा है। ठीक है, तो पहला वाला बड़ा हो गया, टेन टू the power eleven है और ट्वेल्व टू the power nine है, तो एक काम करता है टेन टू the power nine से डिवाइड करता है तो ये टेन स्क्वायर आ जा रहा है, और ये आ गया टेन टू the power nine से डिवाइड किया तो वन पॉइंट टू आ गया। ठीक है, तो ten square greater than ten to one point two, तो यहाँ पे टेन टू the power eleven ही सबसे बड़ा वाला पावर है। क्या किया हमने समझो, टेन टू the power eleven है और इलेवन टू the power ten है, हमने क्या किया टेन टू the power ten से डिवाइड किए, इसको टेन टू the power ten से डिवाइड किया, तो ये आ गया टेन, और ये कितना आ गया sir one point one to the power ten आ गया। ठीक है, तो एक चीज़ सोचो, ये टेन से काट लेते हैं तो one point one to the power ten, तो यहाँ पे देखो वन पॉइंट वन के पावर कितना भी रख लो वो टेन से तो बड़ा नहीं आएगा। ठीक है, तो यहाँ से भी क्या हो जाएगा सर, सिमिलरली यहाँ से टेन स्क्वायर आ रहा है तो one point two to the power nine आएगा, तो ये तो बड़ा नहीं होगा, तो टेन स्क्वायर ही बड़ा होगा। ठीक है, तो option number A is the correct answer. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Five percent of the population of the town died in the some epidemic and eight percent of the remaining population left in panic. Uh, left population, अच्छा लेफ्ट पॉपुलेशन होगा ये, left population. If the population of the town now is, अच्छा ये इफ होगा sir, sorry, if the population of the town is now is eighty eight point two seven four, eighty eight comma two seven four कर लेते हैं, ये eighty eight thousand two seventy four. Find the population of the town at the beginning. ठीक है, तो पहले हो गया पाँच परसेंट खत्म हो गया किससे, एपिडेमिक से, and eight percent of the remaining, remaining का एट परसेंट खत्म हो गया किससे, पैनिक से, और बाकी बचा हुआ है कितना है sir, eighty eight two two seventy four. ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, आप करके बताना कितना आंसर आ रहा है। ठीक है, हम उसमें अगर आपका सही सही आंसर पहले आया तो मैं उसको पिन कर दूंगा। ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। ये ssc mathon के सोशल साइट्स है, चाहो तो आप फॉलो कर सकते हो। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.